दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में हम यूपी बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए कक्षा 10 हिंदी से 40 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लाए हैं। दोस्तों आपके प्रश्न पत्र में खंड अ से 20 अंक का बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा जाता है। तो इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं सब परीक्षा की दृष्टि से वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट हैं और यह सब प्रश्न लगातार कई वर्षों से पूछे जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। ध्यान से देखिएगा, सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। पहला, कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? तो दोस्तों कलम का सिपाही इसके लेखक हैं अमृत राय जी और यह आपका जीवनी विधा की रचना है। तो यहाँ पर सही उत्तर जाएगा ऑप्शन ए के साथ, कलम का सिपाही जीवनी विधा की रचना है, लेखक अमृत राय जी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, श्रृंखला की कड़ियाँ कृति के रचनाकार हैं। तो दोस्तों श्रृंखला की कड़ियाँ इस कृति के रचनाकार ऑप्शन सी यानी महादेवी वर्मा जी हैं। याद रखिएगा, श्रृंखला की कड़ियाँ महादेवी वर्मा। और दोस्तों श्रृंखला की कड़ियाँ निबंध विधा की रचना है, ये भी याद रखना है। श्रृंखला की कड़ियाँ किस विधा की रचना? निबंध विधा की रचना और रचनाकार महादेवी वर्मा। तीसरा प्रश्न, हिंदी की प्रथम डायरी किसे मानी गई है? तो देखिए दोस्तों हिंदी की प्रथम डायरी मेरी कॉलेज डायरी को माना जाता है। तो यहाँ पर आपका सही उत्तर ऑप्शन बी होता है, हिंदी की प्रथम डायरी मेरी कॉलेज डायरी, याद रखिएगा। चौथा प्रश्न, उक्ति व्यक्ति प्रकरण के लेखक कौन हैं? उक्ति व्यक्ति प्रकरण, तो दोस्तों उक्ति व्यक्ति प्रकरण के लेखक दामोदर शर्मा जी हैं। ऑप्शन ए सही होता है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण दामोदर शर्मा। दोस्तों यह सब प्रश्न लगातार रिपीट होने वाले हैं, इसलिए आप इन्हें जरूर तैयार कर लेंगे। पांचवा प्रश्न, हंस पत्रिका के संपादक थे कौन थे दोस्तों, जल्दी बताइए। हंस पत्रिका के संपादक मुंशी प्रेमचंद थे, यानी यहाँ पर आपका ऑप्शन डी सही आंसर है। प्रश्न छह, निम्न में से भारतेंदु युग के लेखक हैं। तो दोस्तों बताना है कि इनमें से कौन भारतेंदु युग के लेखक हैं? प्रताप नारायण मिश्र, राहुल सांकृत्यायन, जयशंकर प्रसाद या अज्ञेय। तो यहाँ सही उत्तर जाएगा आपका विकल्प ए के साथ, प्रताप नारायण मिश्र भारतेंदु युग के लेखक हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से आलोचना के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं कौन? आलोचना के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं प्रेमचंद, रामवृक्ष बेनीपुरी, जैनेन्द्र कुमार, रामचंद्र शुक्ल। तो दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल आलोचना के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। यह हिंदी के एक महत्वपूर्ण प्रसिद्ध आलोचक हैं, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या आठ, नदी के द्वीप कृति के रचनाकार कौन हैं? महत्वपूर्ण रचना है दोस्तों नदी के द्वीप, इस कृति के रचनाकार अज्ञेय जी हैं। ऑप्शन सी सही होता है। अज्ञेय जी का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है और यह आपके प्रयोगवादी काव्यधारा के कवि हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, नदी के द्वीप अज्ञेय के साथ। नासिकेतोपाख्यान कृति के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों नासिकेतोपाख्यान कई बार परीक्षा में आया है, मत भूलिएगा। नासिकेतोपाख्यान कृति के रचनाकार ऑप्शन डी यानी सदल मिश्र जी हैं। नासिकेतोपाख्यान लेखक कौन? सदल मिश्र। दस नंबर, आषाढ़ का एक दिन कृति के रचयिता हैं। आषाढ़ का एक दिन इस कृति के रचनाकार मोहन राकेश जी हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर, आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश। और दोस्तों आषाढ़ का एक दिन नाटक विधा की रचना है, ये भी ध्यान में रखेंगे। ग्यारह नंबर, निम्न में से कौन सी रचना पंत की नहीं है? उत्तरा, गुंजन, चिदम्बरा, अणिमा, इसमें से कौन सी रचना पंत यानी सुमित्रानंदन पंत की नहीं है? तो दोस्तों उत्तरा पंत जी की है, गुंजन भी पंत की है, चिदम्बरा भी पंत की है, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन डी में अणिमा रचना है यह पंत जी की नहीं है। दोस्तों अणिमा आपका निराला यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कृति है। तो ऑप्शन डी सही है, अणिमा पंत की रचना नहीं है। किसकी है? तो निराला की है। बारह नंबर, निम्न में से द्विवेदी युग का महाकाव्य है। कौन सी रचना द्विवेदी युग की महाकाव्य है? तो दोस्तों पद्मावत यह आपका भक्ति काल का महाकाव्य है। कामायनी छायावादी महाकाव्य है। पृथ्वीराज रासो आदिकालीन महाकाव्य है। तो सही कौन हो गया? साकेत। साकेत द्विवेदी युग की महाकाव्य है और इसके रचनाकार मैथिली शरण गुप्त जी हैं। तेरह नंबर देखिए दोस्तों, उर्वशी कृति के रचनाकार कौन हैं? उर्वशी, याद रखिएगा, उर्वशी के रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। तो ऑप्शन ए सही होता है, उर्वशी कृति के रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर। चौदह नंबर का प्रश्न, प्रकृति के सुकुमार कवि माने जाते हैं। किस कवि को प्रकृति का सुकुमार कवि माना जाता है? महादेवी वर्मा को? नहीं दोस्तों, इन्हें तो आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। नागार्जुन को? नहीं। त्रिलोचन शास्त्री को? नहीं। बच गए कौन? सुमित्रानंदन पंत। तो दोस्तों सुमित्रानंदन पंत को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है, याद रखिएगा। पंद्रह नंबर, गीत फरोश कृति के रचनाकार कौन हैं? दोस्तों गीत फरोश कई बार एग्जाम्स में आ गया है, इसके रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र जी हैं, याद रखिएगा, गीत फरोश भवानी प्रसाद मिश्र। सोलह नंबर, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है। तो दोस्तों तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष सन 1943 ईस्वी है। एक प्रश्न यहाँ से और बनता है कि तार सप्तक के संपादक कौन थे? तो याद रखिएगा, तार सप्तक के संपादक अज्ञेय जी थे। सत्रह नंबर, मतीराम किस काल के कवि हैं? मतीराम भक्ति काल, आधुनिक काल, रीति काल, आदि काल। तो सही उत्तर हो जाएगा रीति काल। मतीराम रीतिकालीन कवि हैं। अठारह नंबर देखिए, निम्न में से राष्ट्र कवि की उपाधि किसे दी गई है? जयशंकर प्रसाद को? नहीं। मैथिली शरण गुप्त को? जी हाँ, यहाँ सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैथिली शरण गुप्त राष्ट्र कवि के रूप में जाने जाते हैं। उन्नीस नंबर, निम्नलिखित रचनाओं में से द्विवेदी युग की रचना है। कश्मीर सुषमा, आंगन के पार द्वार, प्यासी पथराई आंखें, प्रिय प्रवास। तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, द्विवेदी युग की रचना प्रिय प्रवास है और इसके रचनाकार हरिऔध जी हैं। और दोस्तों प्रिय प्रवास हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। रचनाकार कौन है? हरिऔध। किस युग की रचना है? द्विवेदी युग की। बीस नंबर देखिए, रामचंद्रिका कृति के रचनाकार कौन हैं? तो दोस्तों रामचंद्रिका रीतिकालीन रचना है और इसके रचनाकार केशव दास जी हैं। रामचंद्रिका रचनाकार केशव दास।
अब दोस्तों 21 नंबर, यहाँ से व्याकरण संबंधित प्रश्न शुरू होते हैं। शांत रस का स्थायी भाव है। देखिए दोस्तों, ऐसे तो आपको बस दो ही रस पढ़ना है, हास्य रस और करुण रस, लेकिन आप सभी रसों का स्थायी भाव जरूर याद रखेंगे, क्योंकि प्रश्न बहुविकल्प में पूछा जाएगा और सभी रस का स्थायी भाव पूछा जा सकता है। जैसे यहाँ पूछ दिया शांत रस का स्थायी भाव, तो क्या होगा दोस्तों? निर्वेद। शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद, याद रखिएगा। 22 नंबर, स्थायी भाव को उद्दीप्त करने वाले कारण कहलाते हैं। यानी जो कारण स्थायी भाव को उद्दीप्त कर देता है, तीव्र कर देता है, यानी बढ़ा देता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम उद्दीपन विभाव कहते हैं। तो सही उत्तर जाएगा ऑप्शन सी के साथ, स्थायी भाव को उद्दीप्त करने वाले कारण उद्दीपन विभाव कहलाते हैं। 23 नंबर, चरण सरोज पखारन लागा पंक्ति में अलंकार है, रूपक, उत्प्रेक्षा, यमक, अनुप्रास। तो देखिए दोस्तों, चरण उपमेय है और सरोज उपमान है, लेकिन इस उपमेय और उपमान के अंतर को मिटाकर उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो रहा है। कहा जा रहा है चरण सरोज यानी कमल रूपी चरण। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हो गया दोस्तों? बिल्कुल सही, रूपक अलंकार, ऑप्शन ए राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अलंकार के कितने भेद होते हैं? सिंपल सी बात है, दो भेद, शब्दालंकार और अर्थालंकार। तो मुख्यतः दो भेद ही होते हैं दोस्तों, एक और होता है उभय अलंकार, लेकिन आपको दो में ही टिक लगाना है। 25 नंबर, रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो दोस्तों रोला एक सममात्रिक छंद है और इसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। तो ऑप्शन बी सही होता है, 24 मात्राएं। 26 नंबर, सोरठा किस प्रकार का छंद है? अर्धसममात्रिक छंद, सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद, वर्णवृत्त छंद। तो दोस्तों सोरठा के पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती है और दूसरे चौथे चरण में तेरह तेरह मात्रा होती है। तो देखिए जिस चरण की, जिस छंद में मात्राएं अलग अलग हों, एक जैसा ना हो, वो आपका अर्धसममात्रिक छंद कहलाता है। जैसे सोरठा में आधी मात्राएं समान हैं, पहला और तीसरा चरण की, दूसरे और चौथे चरण की मात्राएं समान हैं, तो ये हो गया आपका अर्धसममात्रिक छंद।
सत्ताईस नंबर, यहाँ छब्बीस है, सत्ताईस समझिएगा इसको। दुर्गम शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? दो को दूर स। तो देखिए दोस्तों, मूल शब्द गम है और इसमें दूर उपसर्ग के लगने से दुर्गम हुआ है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही होता है, दूर, दुर्गम शब्द में दूर उपसर्ग है। अट्ठाईस नंबर, अनुक्रम शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? अनु, अभि, अन, आ। मूल शब्द है क्रम और इसमें अनु उपसर्ग के जुड़ने से अनुक्रम बना है, तो सही उत्तर हो गया ऑप्शन ए अनु। उनतीस नंबर, लिखावट शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? आवा, आना, आवट, त्व। लिख धन आवट मिलकर लिखावट हुआ है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आवट सही उत्तर होता है। तीस नंबर, सुंदरता शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? सुंदर में ता प्रत्यय के लगने से सुंदरता बना है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए ता सही उत्तर है। इकतीस नंबर दोस्तों, सप्तर्षि में कौन सा समास है? सप्तर्षि यानी सात ऋषियों का समूह। तो देखिए पूर्व पद सप्त संख्यावाची है और उत्तर पद ऋषि प्रधान है, तो जिसमें पूर्व पद संख्यावाची और उत्तर पद प्रधान हो वहाँ पर दोस्तों द्विगु समास होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही उत्तर द्विगु समास। बत्तीस नंबर, विषधर में कौन सा समास है? विषधर जो विष को धारण करता है अर्थात सर्प। तो यहाँ देखिए दोनों पद प्रधान न होकर अन्य तीसरा पद प्रधान है सर्प, तो यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा जल्दी बताइए? बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में दोनों पद प्रधान न होकर अन्य पद प्रधान होता है, जैसे विषधर विष को धारण करने वाला, यानी तीसरा पद सर्प हो गया, तो बहुव्रीहि समास। तैतीस नंबर, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम का मतलब संस्कृत शब्द। तो देखिए दोस्तों, नखत तद्भव है, इसका तत्सम नक्षत्र होता है। भौरा तद्भव है, तत्सम भ्रमर होता है। पोथी तद्भव है, तत्सम पुस्तक होता है। लेकिन दोस्तों ऑप्शन डी गोधूम आपका तत्सम है, यह गेहूं का तत्सम रूप है गोधूम। तो यहाँ पर सही उत्तर डी होता है, गोधूम तत्सम शब्द है। चौंतीस नंबर, निम्न में से कौन सा तद्भव तत्सम युग्म गलत है? तो देखिए दोस्तों तत्सम और तद्भव युग्म गलत है। तो नृत्य, नृत्य का तद्भव नाच होता है, दधि का तद्भव दही होता है, यहाँ मिसप्रिंट हुआ है याद रखिएगा, दही लिखा रहेगा। और कंटक का तद्भव कांटा होता है। लेकिन दोस्तों आँख का तत्सम चक्षु नहीं होता, आँख का तत्सम आपका अक्षी होता है। क्या चीज? अक्षी, अ और छतरी वाला छ, फिर छोटी की मात्रा अक्षी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी गलत है, आँख का अक्षी होगा न कि चक्षु। चक्षु तो आपका पर्यायवाची हो गया। पैंतीस नंबर, असुर शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो दोस्तों दैत्य है, दानव ये भी है, दनुज भी है, लेकिन जो ऑप्शन बी यक्ष है यह असुर का पर्यायवाची नहीं है। असुर मतलब राक्षस होता है और यक्ष एक देवताओं की जाति है। तो यहाँ पर सही उत्तर ऑप्शन बी है। छत्तीस नंबर, अमृत का पर्यायवाची शब्द नहीं है। कौन सा शब्द अमृत का पर्यायवाची नहीं है? सुधा दोस्तों है, पीयूष भी है, अमीय भी है, लेकिन ऑप्शन सी रसाल यह अमृत का पर्यायवाची नहीं है। यह किसका पर्यायवाची है दोस्तों? आम का। अगला प्रश्न देखते हैं सैंतीस नंबर, हसिष्यति का पुरुष एवं वचन है। तो देखिए दोस्तों, हसिष्यति, हसिष्यतः, हसिष्यन्ति, यह आपका प्रथम पुरुष एक वचन होगा, क्योंकि हसिष्यति, हसिष्यतः, हसिष्यन्ति, तो हसिष्यति प्रथम पुरुष एक वचन, सही उत्तर ऑप्शन सी। अड़तीस नंबर, पठसी का पुरुष एवं वचन है। पठसी का, तो पठसी पठतः पठत, तो दोस्तों यह आपका क्या हो गया? मध्यम पुरुष एक वचन। पठसी का क्या होगा? मध्यम पुरुष एक वचन, तो ऑप्शन डी सही होता है। अगला प्रश्न दोस्तों उनतालीस नंबर, फलेषु शब्द रूप का विभक्ति एवं वचन है। फलेषु का बताना है। तो दोस्तों फलेषु आपका सप्तमी विभक्ति का बहुवचन रूप है, याद रखिएगा। चालीस नंबर, नदीभ्य शब्द का विभक्ति एवं वचन है। तो दोस्तों यह तृतीया विभक्ति बहुवचन है। यह सब प्रश्न आपके एग्जाम्स में बहुत आपकी मदद करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।